लगता है bigg boss सोलह में मराठी मानुस इतिहास दोहराने से चूक जाएगा। मिड सीजन में अनुमान था कि हैंडसम हंक shiv thakare ही bigg boss सोलह के विजेता बनेंगे, लेकिन फिनाले के करीब आकर सभी के प्रिडिक्शन बदलते दिख रहे हैं। मंडली के सरगना shiv thakare पर टीवी की बहू प्रियंका चाहर चौधरी भारी पड़ती दिख रही हैं। मराठी bigg boss टू के विनर रहे shiv thakare बीबी सोलह की ट्रॉफी जीतने से चूकते दिख रहे हैं। आखिर एक महीने में ऐसा क्या हुआ जो shiv thakare आज इस मोड़ पर आकर खड़े हैं। Bigg boss सोलह में जब shiv thakare ने एंट्री की तभी से वे sajid khan संग जुड़ गए। धीरे धीरे साजिद और शिव ने अपनी मंडली बनाई। उस मंडली में शिव इस तरह रमे की सीजन खत्म होने की ओर है, लेकिन शिव अभी तक मंडली का बोझ ढो रहे हैं। मंडली का हिस्सा होने की वजह से शिव पूरे सीजन अकेले स्टैंड आउट नहीं हो सके। उन्हें कई बार टोका भी गया, लेकिन शिव का गेम नहीं बदला। मंडली में रहते हुए अब शिव गायब ही हो गए हैं। उनका खुद का कोई स्टैंड और गेम प्लान नज़र नहीं आता। सभी जानते हैं कि bigg boss हाउस में वही चमकता है जो लोन वॉरियर होता है। ऑडियंस को शिव की पर्सनैलिटी में ये सब बड़ी चूक दिखी। sajid khan और abdu rozik के bigg boss में मौजूद रहते हुए shiv thakare को काफ़ी कंटेंट मिल रहा था, लेकिन उनके शो छोड़ने के बाद से shiv thakare कमज़ोर पड़ गए। शिव का ये हाल है कि अब वे ज़बरदस्ती की लड़ाई या कंट्रोवर्सी पर फुटेज पाने की कोशिश करते हैं। sajid khan थे जिनकी वजह से पूरी मंडली एकजुट रहती थी। साजिद के जाते ही मंडली भी टूट गई है। शिव mc stan संग एक कोने में गुम रहते हैं। शिव को फुटेज के लिए स्ट्रगल करता देख फैंस बेहद निराश हैं। उम्मीद है फिनाले से पहले शिव अपना गेम प्लान दुरुस्त करें। shiv thakare का गेम प्लान करीब से देखने वाले जानते हैं कि पहले दिन से उनका घर में कोई मुद्दा नहीं है। शिव के कम ही घर में मुद्दे रहे हैं। कभी वे साजिद के मुद्दों में घुसते तो कभी अब्दुल के। उनका दूसरे कंटेस्टेंट संग कोई खास इक्वेशन नहीं रहा। शायद वही वजह है कि शिव अब कमज़ोर दिख रहे हैं। उनके पास किसी से लड़ने का कोई टॉपिक ही नहीं।
स्टैन के सिवा किसी के साथ उनका खास बॉन्ड नज़र नहीं आता है। shiv thakare का गेम प्लान देखकर लगता है कि वे शो में भाईचारा निभाने आए हैं। उनका bigg boss सोलह का गेम अपने ग्रुप के लोगों को जिताते हुए, बचाते हुए दिखा है। ऑडियंस को मंडली की ट्यूनिंग, दोस्ती बेहद पसंद आई, लेकिन गेम के लिहाजे से इसे सपोर्ट नहीं किया जा सकता, क्योंकि ट्रॉफी तो किसी एक को ही जीतना है। shiv thakare शो में आए थे, उनमें bigg boss मराठी की तरह सीजन सोलह की ट्रॉफी अपने नाम करने का जोश दिख रहा था, मगर धीरे धीरे शिव में शो जीतने का पैशन कम होता हुआ नजर आया है। फिनाले वीक में उनका हाल और बुरा है। shiv thakare का गेम की तरफ एटीट्यूड देख लगता है उन्हें शो की पड़ी ही नहीं है। जितनी लाइमलाइट उन्हें इस शो में लेनी थी वो ले चुके। मानो वो भी समझ चुके हैं कि प्रियंका ये शो जीतने वाली है, इसलिए उन्होंने हार मान ली। आपको क्या लगता है, shiv thakare bigg boss सोलह जीतने के हकदार हैं या नहीं?
इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए सिने आजकल न्यूज। नमस्कार।